Hello guys, you are watching serial Siyapaa. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। बात करते हैं yehrishtakyakehlatahai के अपकमिंग एपिसोड की। तो armaan यहाँ पर मास्क मैन को गुस्से से देखता है और वो abhira को ज़मीन पर पटक देता है, भागने की कोशिश करता है। वो कहता है कि मैं लॉयर हूँ, मैं तुम्हारे साथ कोर्ट में लड़ सकता हूँ, लेकिन आज मैं कोर्ट के बाहर तुमसे लड़ूंगा और यहाँ पर ना कोई जज होगा ना ही कोई जूरी। yuvraj यहाँ पर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करता है। वो सिग्नल करता है armaan को कि ठीक है आने दे। तभी वो यहाँ पर बॉल्स को सरकाता है ज़मीन पर और armaan उन्हें पकड़ता है और उसके ग्रिप चोक करता है। तभी abhira यहाँ पर कुछ बहुत ही हैवी मारती है yuvraj के सर पर और तभी उसे वीक करती है। armaan यहाँ पर उसे टाइटली पकड़ता है और abhira उसका मास्क हटाने की कोशिश करती है। तभी yuvraj यहाँ पर दोनों को धक्का देता है और फाइनली भाग जाता है। थोड़े टाइम के बाद वो उठता है, बाहर भागता है, फ्रेश हवा में जाता है और तभी यहाँ पर वो क्या करता है, भागने के लिए एयर फ्रेशनर और स्प्रे को abhira और armaan की आंखों में लगा देता है ताकि वो भागने का उसे टाइम मिल जाए। armaan abhira यहाँ पर अलर्ट हो जाते हैं और वो कहते हैं कि पानी लाओ, पानी से आंखें वॉश करो। abhira यहाँ पर सेम करती है और armaan भी यही करता है। armaan यहाँ पर भागता है yuvraj के पीछे और वो कहता है कि यार डरपोक है तू, आखिर तू क्यों भाग रहा है, अगर हिम्मत है तो रुक और सामना कर। yuvraj यहाँ भागता रहता है और तभी यहाँ पर वो भाग नहीं पाता अच्छे से, तो तभी वो armaan की तरफ कुछ पुश करता है जिसकी वजह से armaan गिर जाता है और armaan कार से भी हिट होते होते बचता है। abhira यहाँ पर फील करती है कि armaan यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है और भगवान से प्रार्थना करती है कि प्लीज़ उसे सुरक्षित रखिएगा। थोड़े टाइम के बाद armaan उठता है और इधर उधर देखता है yuvraj यहाँ पर। तभी abhira को कॉल करता है और कहता है कि क्या तुम ठीक हो। armaan यहाँ पर उससे कहता है कि तुम अपने कमरे में रहना abhira, जब तक मैं लौट कर नहीं आता। बाद में yuvraj यहाँ दीवार पर बैठा है और armaan कहता है कि आज तो भाई मुझे तुमने ही बचा लिया, लेकिन अगली टाइम से मैं इतना ज़्यादा लकी नहीं होऊंगा। तभी वो जंप करता है दीवार पर और कार के साथ टकरा जाता है और बेहोश हो जाता है। मनीष और ruhi कार से बाहर आते हैं और देखते हैं कि वो इंजर्ड है और yuvraj को उठा करके घर ले जाते हैं। यहाँ पर चारू देखती है देव को रेस्टोरेंट में कि वो किसी के साथ आर्ग्यू कर रही है और तभी देव यहाँ पर जाता है और वो देख लेता है चारू के घर वालों को और वो कहता है कि तुमने मेरी प्राइवेट कॉन्वर्जेशन सुनी कैसे। तभी वहाँ पर विद्या और मनीषा आ जाते हैं और चारू यहाँ पर डांट खा रही होती है और तभी यहाँ पर वो कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रही थी। मीन वाइल मनीष सबको कहता है कि अब ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमें पता लगाना होगा कि आखिर ये कौन है, इसके घर वाले इसके लिए परेशान हो रहे होंगे। abhira तभी यहाँ पर पानी का ग्लास गिरा देती है। उसे रियलाइज़ होता है कि वो पर्सन कोई और नहीं yuvraj था।
Armaan यहाँ कहता है कि तुम्हें कैसे पता, और वैसे भी वो तो जेल में है ना, और वैसे भी तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, जो भी कुछ होगा वो मैं देख लूँगा। और वो माधव से कहता है कि हमें कैसे भी ना कैसे करके ये पता लगाना होगा कि आखिर इस मास्क मैन के पीछे कौन था। बाद में पोदार घर आ जाते हैं और वो शॉक हो जाते हैं ये सुनकर कि abhira और armaan के साथ क्या हुआ। Kaveri यहाँ रिग्रेट करती है कि abhira को अकेला हमें नहीं छोड़ना चाहिए था। वो बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं, पूछती हैं कि तुम ठीक हो। abhira armaan बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हैं Kaveri का इतना अच्छा बिहेवियर देखकर। abhira से पूछा जाता है कि क्या तुम उस पर्सन के साथ अकेली बहुत देर थी, उसने तुम्हें सेक्सुअली असॉल्ट तो नहीं किया? abhira कहती है कि नहीं, armaan टाइम पर घर आ गए थे। यहाँ पर armaan Kaveri को हक करता है और विद्या को कॉल करता है और वो कहता है कि आप लोग डॉक्टर को बुलाइए। वो कहती है कि ठीक है, मैं माधव से इसके बारे में बात करूँगी। बाद में armaan सोचता है कि आखिर पहला वही पर्सन होगा जिसने ruhi के बाद में मेरी इतनी बुरी तरीके से सेंसेस को झंझोड़ दिया है। yuvraj की वजह से ही आज यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होते होते बची है। यहाँ पर ruhi आती है और देखती है आखिर ये सब हुआ क्या, और abhira और armaan के घाव देखती है। जब उसे पता चलता है तब वो और भी ज़्यादा वंडर करती है। ruhi कहती है कि मैं जा रही हूँ तुम दोनों के लिए कुछ अच्छी सी दवा बनाने के लिए ताकि तुम जल्दी से ठीक हो जाओ। तभी यहाँ पर वो कहता है armaan रुको, तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी abhira अब सो गई है। मीनवाइल abhira सोचती रहती है yuvraj के बारे में और वो डर जाती है कि कहीं मेरा शक सही तो नहीं है, वो शख्स कोई और नहीं बल्कि yuvraj ही निकला तो वो वापस ज़रूर आएगा और abhira काफ़ी ज़्यादा खौफ में है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में, जिसमें देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि क्या yuvraj ruhi को और भी ज़्यादा परेशान करने वाला है, क्योंकि अब बिना जाने पहचाने सब लोग ruhi के घर पर ले गए हैं उसे, तो क्या वो समझ जाएगा कि abhira का ही ये घर है और ruhi उसकी बहन है? देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग। वेल फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।